Hello friends, welcome to Educational Hix. Today we are going to start chapter 18 Waste Water Story. आज हम लोग देखेंगे Wastewater Story और जो भी बच्चा इस सेवन्थ की साइंस की सीरीज़ में रेगुलर नहीं है उसे भी मैं नोटिस कर रही हूँ, और जो बच्चा रेगुलर है मैं उसे भी नोटिस कर रही हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं उन बच्चों के नाम लूँगी जो जो रेगुलर हैं। तो पहले हम देखते हैं Wastewater Story. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि देखो नाम से ही पता चल रहा है कि वेस्ट वाटर, वेस्ट वाटर क्या होता है कि जिसे हम यूटिलाइज कर चुके हैं, जो जिस पानी को हम वेस्ट कर चुके हैं, यानी कि बहुत जगह पे जो हमारे घर में और इधर उधर जो भी चीज़ें हम वेस्ट करते हैं, जो भी पानी हम वेस्ट करते हैं वो कहाँ पे जाता है, फिर उसको हम कैसे, उसमें से पॉल्यूटेंट को कैसे हटाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे लाइन बाय लाइन इमेज के साथ। और ज़्यादा से ज़्यादा आप पहले अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर लीजिए। तो अब हम स्टार्ट करते हैं Wastewater Story के बारे में। पहले मैं छोटी सी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको दे देती हूँ कि इंडिया की कैपेसिटी कितनी है कि वो वेस्ट वाटर का ट्रीटमेंट कर सके एक दिन में। India has the capacity to treat approximately लगभग सैंतीस percent, thirty seven percent of its waste water, जिसको लगभग कि जो कि है हमारा थर्टी सेवन परसेंट यानी कि लगभग तेईस हज़ार something million litre per day. जो हमारा sewage system है ये लगभग कितना हमारे इंडिया मतलब एक दिन में कैपेसिटी कितना रखता है, लगभग थर्टी सेवन परसेंट, लगभग कि तेईस हज़ार मिलियन लीटर पर डे जिसे वो प्यूरिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। अब हम आगे देखते हैं, आगे हम देखते हैं पीडीएफ अपना देखते हैं। All of us use water in our homes and make it dirty. हम सब वाटर को यूज़ करते हैं और इसे डर्टी बनाते हैं बहुत सारी चीज़ों को करके। मतलब देखो जैसे अब डर्टी क्या होता है, डर्टी सुनते ही आप सरप्राइज हो जाओगे। Are you surprise और नॉट? आप सरप्राइज हुए। अब देखो जो वाटर, जिस वाटर में rich in leather mixed with oil, black brown water that goes down and drains from sinks, showers, toilets, laundries, it dirty, it is called waste water. मतलब वो वाटर, लेदर मतलब होता है झाग, जिस वाटर में तुम्हारा झाग मिला हो यानी कि साबुन का झाग या फिर किसी भी चीज़ का झाग जो होता है, और जिसमें तेल वेल मिले हों और जिसमें बहुत तरीके से कलरफुल पानी यानी कि जो गंदा हो जाता है वो देखो कैसे ब्लैक दिखता है, ब्राउन दिखता है, जो कि हमारे ड्रेनेज सिस्टम के थ्रू नालियों में बहते हैं, हमारे नालियों में बहते हैं, शावर से आते हैं, टॉयलेट से आते हैं, लॉन्ड्री से आते हैं, यही सब तो वेस्ट वाटर होता है। अब ये वेस्ट वाटर को हमें क्या करना चाहिए, इसे वेस्ट नहीं करना चाहिए, हमें इसमें से रिमूव कर देना चाहिए पॉल्यूटेंट्स को, और फिर हमें फिर से इसे रीयूज़ करना चाहिए। अब जैसे आप घर में मानो आपने सब्जी को वॉश किया, ठीक है, आपने सब्जी को वॉश किया या फिर आपने कपड़े धुले, वो जो पानी बचा है फिर उसे हम तुरंत वेस्ट नहीं कर देना चाहिए हमें। वो जो कपड़े धुलने के बाद जो पानी बचा है उसे हमें अपने टॉयलेट में यूज़ कर लेना चाहिए या फिर गार्डन में यूज़ कर लेना चाहिए। तो इस वजह से मतलब वेस्ट वाटर को ऐसे यूटिलाइज़ करना चाहिए हमें।
Have you ever thought that where the waste water goes and what it happens to it? आपने क्या कभी नोटिस किया कि ये वेस्ट वाटर जो होते हैं वो कहाँ जाते हैं और फिर इन वेस्ट वाटर के साथ क्या होता है? कि मतलब अर्थ पे ऐसा तो है नहीं कि पानी जो फ्रेश वाटर है बहुत ज़्यादा है, हम उसको यूज़ करते रहेंगे, वेस्ट करते रहेंगे, जब तक ये रीयूज़ नहीं होगा तब तक हम कैसे, मतलब हमारे पास तक पहुँच ही नहीं पाएगा तब तो। अब हम देखते हैं वाटर आवर लाइफ लाइन में clean water is the basic need for human beings. अब आपको पता है फ्रेश वाटर यानी क्लीन वाटर की आ, सारे ह्यूमन बीइंग को ज़रूरत पड़ती है। अब आपको एक माइंड मैप बनाना है कि हम कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं क्लीन वाटर को। 18.1 में यही बताया गया है, मतलब आपको लिखना है we have given one example of the use of clean water. जैसे यहाँ पे ड्रिंकिंग दिया गया है, clean water put to use. आप क्लीन वाटर को कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं? आप देखो बाथिंग में यूज़ करते हो, अपने किचन में यूज़ करते हो, वॉशिंग क्लॉथ में यूज़ करते हो, अगर आपको अपने कपड़े धुलने हैं तो यूज़ करते हो, अगर आपको यूटेंसिल्स धुलने हैं तो भी आप यूज़ करते हो। तो सो मेनी यूजेस हैं क्लीन वाटर के, ठीक है, इसको तो बहुत सारे अनकाउंटेबल यूज़ हैं आप कह सकते हो। अब हम आगे देखते हैं कि clean water that is fit for use is unfortunately not available to all. जो क्लीन वाटर है ये अनफॉर्चुनेटली सबके लिए नहीं अवेलेबल है। हमारे लिए अवेलेबल तो हमें क्या लगता है सबको क्लीन वाटर मिल रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। It has been reported that more than one million of people have no access of safe और ड्रिंकिंग वाटर। यानी कि आप समझ सकते हो वन बिलियन, मिलियन नहीं है ये वन बिलियन है पीपल ऐसे हैं जिनके पास ये ड्रिंकिंग वाटर के यानी सेफ ड्रिंकिंग वाटर पहुँच नहीं पाता है, एक्सेसिबल नहीं है। वन बिलियन पीपल यानी कि वन थाउजेंड मिलियन, आप समझ सकते हो ये वन बिलियन सुनने में इतना आसान लग रहा है, वन थाउजेंड मिलियन यानी एक मिलियन में दस लाख होता है और वन थाउजेंड मिलियन पीपल ऐसे हैं जिनके पास फ्रेश वाटर नहीं पहुँच पाता है, यानी कि सेफ वाटर नहीं पहुँच पाता है, तो वो कंटामिनेटेड वाटर को कंज्यूम करते हैं, जिससे क्या होता है, this accounts for a large number of water related diseases and even death. तो जब कंटामिनेटेड वाटर को यूज़ करेंगे तो क्या होगा, बहुत सारी डिसीजेस फैलेंगी, जैसे टाइफाइड हो गया, कॉलेरा हो गया, डिसेंट्री, अभी हम आगे देखेंगे बहुत सारी डिसीजेस फैलेंगी और बहुत तो लोगों की तो डेथ भी हो जाती है। People even children walk for several kilometre to collect clean water. लोग और इवन बच्चे भी जाते हैं बहुत दूर दूर, बहुत किलोमीटर चल करके जाते हैं पानी को लाने के लिए, क्लीन वाटर को लाने के लिए। हमने पिछले चैप्टर में देखा था वाटर प्रीशियस रिसोर्स में कि कैसे बच्चों, बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं पानी लाने के चक्कर में, बहुत जगह पे ऐसा है। As you read in chapter sixteen, अभी मैंने बताया, it is not a serious matter for human dignity. ये है कि नहीं सीरियस मैटर, आप बताओ, बिल्कुल सीरियस मैटर है। अब आगे हम देखते हैं You have studied in chapter 16 about the increasing scarcity of fresh water due to population growth, pollution, industrial development, mismanagement and other factors. आपने देखा ही पिछले चैप्टर में, 16 चैप्टर में आपने देखा ही कि कैसे जो है पानी की कितनी कमी है, स्कैर्सिटी कितनी ज़्यादा कमी है, किस वजह से। बहुत सारे फैक्टर्स हैं। एक तो जो इतना ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ रहा है, ऊपर से पॉल्यूशन हो रहा है, और जो इतने सारे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो रहे हैं, डेवलपमेंट के लिए पानी का कितना कंज्यूम होता है पानी, तो इस वजह से कितनी ज़्यादा स्कैर्सिटी आती है। और मिसमैनेजमेंट की वजह से भी, मतलब यानी हमने देखा था कि डिस्ट्रीब्यूशन कितना अनइवन होता है कि मतलब, अ, कहीं पे ज़्यादा पानी कहीं पे कम, तो ये भी एक फैक्टर है। तो इन सब सारी चीज़ों की अर्जेंसी को रियलाइज़ करते हुए, realising the urgency of this situation on the World Water Day, यानी 22 मार्च को 2005 में जो General Assembly of the UN है, यानी कि General Assembly of the United Nation proclaimed the period 2005 to 2015 as the International Decade for Action on Water for Life. यानी कि इतनी अलार्मिंग सिचुएशन को देखते हुए जो यूएन है, जनरल असेंबली है, उन्होंने क्या किया 2005 से 2015 तक, यानी 10 ईयर, यानी 10 ईयर हो गया तो डिकेड होगा, इस डिकेड को ऐसे डिक्लेयर किया गया कि वाटर फॉर लाइफ, इसको इसमें क्या किया गया, इसमें जो इंडिविजुअल हर पर्सन है वो अपने एफर्ट्स को डालेगा during this decade, aim to reduce by half the number of people who do not have access the safe drinking water. तो मतलब ये जो वाटर फॉर लाइफ एक ये, अ, वो चलाया गया कैंपेन समझ लो, इसमें क्या है, हर इंडिविजुअल अपना एफर्ट डालेगा कि जितने लोगों के पास पानी नहीं पहुंच पा रहा है उनमें से आधों की ये प्रॉब्लम तो सॉल्व हो ही जाए। अब इससे क्या हुआ, there has been perceptible progress in the, मतलब इस डायरेक्शन में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस तो हुआ, लेकिन but still there is a lot to achieve, अभी यहाँ पे बहुत कुछ अचीव करना बाकी है। तो इससे हमने ये देखा। अब हम आगे देखेंगे कि cleaning of water is a process of removing pollutants before it enters a water body और, uh, is reused. अभी मैंने बात करा, अगर कोई भी वेस्ट वाटर है वो किसी भी वाटर बॉडी यानी बड़ी किसी नदी और या फिर किसी, उम, बड़ी सी चीज़ में, बड़ी वाटर बॉडी में जाके मिलने से पहले क्या होता है, अ, जो वेस्ट वाटर होता है उसमें से पॉल्यूटेंट्स को रिमूव कर दिया जाता है और इसे क्लीन कर दिया जाता है। This process of waste water treatment is commonly known as, इसको क्या कहते हैं हम, SEWAGE ट्रीटमेंट कहते हैं। It takes place in several stages. ये मतलब एक दो स्टेज में नहीं होता है, पानी को क्लीन एक दो स्टेज में नहीं बनाया जा सकता है, बहुत सारे स्टेजेस होते हैं, फिल्ट्रेशन ये वो, अभी हम बाकी आगे सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। अब ये SEWAGE होता क्या है, what is sewage? Sewage is waste water released by home, industries, hospitals, offices and other users. अब वेस्ट वाटर कहाँ से आएंगे? तुम्हारे, हमारे, तुम्हारे घर से आएंगे, इंडस्ट्री से आएंगे, वहाँ पे कितने सारे इंडस्ट्री में केमिकल रिलीज़ होंगे और इंडस्ट्रियल वेस्ट वैसे भी कितने रिलीज़ होंगे पानी में, हॉस्पिटल से कितना वेस्ट वाटर निकलता है, ऑफिस से कितना निकलता है, तो इन्हीं इन्हीं सबको SEWAGE कहते हैं। It also includes rain water that has run down the street during a storm और हैवी रेन। जब बहुत ज़्यादा बारिश होता है या फिर स्टॉर्म के टाइम पे जो पानी देखो, बारिश होता है, रेन वाटर वैसे तो फ्रेश होता है, लेकिन वो हमारे एटमॉस्फेयर में इंटर करते ही कितना पॉल्यूटेंट हो जाता है। अब वो जब सड़क पे गिर रहा है, वो कहीं एक जगह पे नालियों में जाके इकट्ठा हो रहा है, this is also a waste water. The water that washes off roads and roof tops, अभी मैंने यही बताया, carries harmful substances with it. तो वो अब मानो छत पे कोई पानी गिरा तो वो जब नीचे आएगा तो छत की मिट्टियों को भी, छत की गंदगी को भी नीचे लेकर आएगा, तो ये वेस्ट वाटर हो जाएगा। Sewage is a liquid waste. Sewage जो होता है ये लिक्विड वेस्ट होता है। Most of it is water, इसमें ज़्यादा वाटर होता है, which has dissolve and suspended impurities, जिसमें जो होता है, जिसमें मिला होता है, घुला होता है बहुत सारी सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज़, यानी कि कुछ उसमें जैसे मानो हमारे घर में हम अपने फ्लोर को वॉश करते हैं, हम अपने कमरे को धुलते हैं, तो उसमें देखो क्लीन पानी लेकर हम धुलते हैं, लेकिन जब वो कमरे से बाहर पानी निकलता है तो कितना गंदा हो जाता है, उसमें कितनी सारी इम्प्योरिटीज़ डिजॉल्व हो जाती हैं। अब 18.2 एक्टिविटी में आपको क्या करना है, locate an open drain near your home. अपने घर के आसपास एक आप ड्रेनेज सिस्टम होता है ना, उसको आप ऑब्जर्व करो रोड साइड के साथ और उसको इंस्पेक्ट करो, वाटर फ्लोइंग थ्रू it, और वाटर कहाँ से फ्लो कर रहा है, कहाँ पे जा रहा है, ये सारी चीज़ें आप जो है इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप ऑब्जर्व करना। और आप उस जो नालियों से पानी बह रहा है उसका आपको कलर भी रिकॉर्ड करना, odour and any other observations, आप जो भी ऑब्जर्वेशन कर रहे हो उसे जो है क्या करना, आप रिकॉर्ड करना और उसको डिस्कस करना with your friends and teacher and fill up. अभी आपको 18.1 एक्सरसाइज करना है तो उसको आपको फिल भी करना है। अभी मैं 18.1 जो ये आपको ये एक्सरसाइज मैं करवा दूंगी 18.1, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस आप लोग जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए और अपने फ्रेंड्स को बुलाइए कि सेवन्थ का सीरीज़ जो चल रहा है आप लोग इसको सपोर्ट करो भाई। आगे हम क्या देखेंगे, we know that sewage is a complex mixture containing सब, मतलब बहुत सारे इसमें सस्पेंडेड सॉलिड्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ लिक्विड होता है, इसमें कंटेन होते हैं बहुत सारे सॉलिड भी, जिसमें हमारे ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ होते हैं। उसमें ऑर्गेनिक भी होते हैं, इनऑर्गेनिक भी होते हैं। इसमें न्यूट्रिशन होते हैं, सेप्रोफाइट्स होते हैं और डिसीज कॉजिंग बैक्टीरिया भी होते हैं और कुछ माइक्रोब्स भी होते हैं। These includes the following. अभी हम आगे देखेंगे कैसे। अब ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ में क्या आ जाएंगे, ह्यूमन फीसेस आ जाएंगे, एनिमल वेस्ट आ जाएंगे, ह्यूमन फीसेस यानी एनिमल वेस्ट और ह्यूमन वेस्ट, ये सब आ जाएंगे।
ऑयल आ जाएगा, यूरिया आ जाएगा, यानी कि और पेस्टिसाइड्स आ जाएगा। पेस्टिसाइड्स क्या है, जो हम कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए डालते हैं दवा, वो आ जाएगा। हेर्बिसाइड्स आ जाएगा। हेर्बिसाइड्स क्या होता है, जैसे आप मानो गेहूं की खेती आप कर रहे हो, उस खेती में कोई अनवांटेड प्लांट्स आ गए यानी घास फूस आ गए, तो उसको मारने के लिए हर्बिसाइड्स डाला जाता है, वो हो गया। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हो गया, और बहुत सारे वेस्ट हैं। ये ऑर्गेनिक हो गए। इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ में क्या हो जाएंगे, नाइट्रेट्स, फॉस्फेट, मेटल्स, और न्यूट्रिशन में तुम्हारा नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, नाइट्रोजन जान ही रहे हो कि प्लांट्स की ग्रोथ में कितना ज़्यादा हेल्प करता है। और बहुत सारे बैक्टीरिया भी होते हैं, लाइक विब्रियो कॉलरा बैक्टीरिया, जिससे कॉलरा होता है, विच कॉजेज कॉलरा। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा सैल्मोनेला पैराटाइफी, जो कि कॉज करता है टाइफाइड, इससे टाइफाइड हो जाता है। टाइफाइड होता क्यों है, कंटामिनेटेड वाटर से होता है। अभी आप कंटामिनेटेड वाटर को यानी गंदे पानी को आप यूज़ कर लो, पी लो। एक बारी मैं ही यमुना रिवर जो है ना, बहुत ज़्यादा इम्प्योरिटी होती है उसमें, मैं उसमें एक बार नहा ली थी, मुझे भी हो गया था टाइफाइड। तो कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर की वजह से टाइफाइड होता है। और भी अदर माइक्रोब्स होते हैं, जैसे प्रोटोजोआज हो गया, जिससे डिसेंट्री होता है, dysentery is also a disease, ठीक है। इसके आगे हम देखेंगे water freshens up an eventful journey. अब अपने घर पे आप देखते हो या फिर इन इन अ होम और a public building generally one set of pipe brings clean water and another set of pipes क्या करता है, टेक अवे वेस्ट वाटर। मतलब आप किसी भी घर में देखते हो, किसी अपने अपने ही घर में देखोगे कि या फिर किसी भी बड़ी बिल्डिंग में आप देखोगे, जनरली क्या होता है कि एक सेट ऑफ पाइप से तुम्हारा पीने का यानी मोटर चलाते हैं उससे क्लीन पानी आता है, और दूसरे ही सेट ऑफ पाइप से किस तरह से उसको सेट किया गया रहता है कि दूसरे से तुम्हारा वेस्ट वाटर बाहर निकलता है। पहले हम इसके बाद जो है पहले हम ये देख लेते हैं, ये 18.1 इस एक्सरसाइज को हम देख लेते हैं। इसमें क्या दिया गया है आपको, एक जगह पे आपको दिया गया है टाइप्स ऑफ SEWAGE दिया गया है, टाइप्स ऑफ SEWAGE दिया गया है और पॉइंट ऑफ ओरिजिन दिया गया है आपको। नेक्स्ट में क्या दिया गया है, और कंटामिनेंट्स आपको दिया गया है और एनी अदर रिमार्क आपको। अब जैसे फर्स्ट में है सलेज वाटर है, जैसे किचन से निकलता है, ठीक है, पॉइंट्स ऑफ ओरिजिन किचन आ गया। अब किचन में सब्सटेंस विच कंटामिनेट, कौन कंटामिनेट करता है, वाटर फ्रॉम सिंक्स, और आप बर्तन धुलते हो, यूटेंसिल्स धुलते हो, सब्जियां वॉश करते हो, तो ये सब क्या हो जाएंगे, सब्सटेंसेस विच जो कि आपको कंटामिनेट करता है। और नेक्स्ट नेक्स्ट अगर एनी अदर रिमार्क देखे, this is free from facial contamination. अब नेक्स्ट में हमारा आ जाएगा फाउल वेस्ट, जिसमें टॉयलेट हो जाएगा, इसमें ह्यूमन एक्सेट्रा एंड और फीसेस होते हैं। अगर इसका हम एनी अदर रिमार्क्स देखें तो मैं बता दे रही हूँ, आप लोग कर लेना, वैसे तो आपको ये खुद करना चाहिए, एक्टिविटी बहुत ईजी है। और अगर हम सेकंड वाले में यानी फाउल वेस्ट में देखें, एनी अदर रिमार्क में not free from facial contamination. Next हमारा क्या है, ट्रेड वेस्ट है, जिसमें इंडस्ट्रियल एंड कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशंस हैं। अगर इसका हम देखें सब्सटेंसेस विच कंटामिनेट, तो केमिकल, इंडस्ट्रियल वेस्ट, बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी। और ये एनी अदर रिमार्क्स में देखें तो harmful to humans and other animals, ये जो केमिकल रिलीज होते हैं ये इंसानों के लिए और अदर एनिमल्स के लिए भी बहुत हार्मफुल होते हैं। अब आगे देखेंगे, यहाँ पे हम देख रहे थे कि imagine that we could see through the ground. अभी हम देख रहे थे ना, एक तरफ से कैसे एक सेट ऑफ पाइप से कैसे क्लीन वाटर आ रहा था, दूसरे सेट ऑफ पाइप से कैसे वेस्ट वाटर निकल रहा था। तो अगर हम इस ज़मीन के नीचे, जो ये ग्राउंड के नीचे हमारा ये पाइप सेटअप है, अगर हम उसे देख पाएँ, we would see a network of big and small pipe. इसे क्या कहते हैं, कॉल्ड सीवर्स। फॉर्मिंग, क्या फॉर्मिंग, क्या फॉर्म करता है, सीवरेजेस फॉर्म करता है। It is like a transport system that carries sewage from the point of being produced of the point of disposal. ये मतलब कह रहा है कि जो ये पाइप इधर से उधर बिछी होती हैं ग्राउंड के नीचे, ये एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम की तरह समझ लो काम करता है, जहाँ से ये ओरिजिनेट हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह पे ले जा करके उसको डिस्पोजल कर रहा है। तो एक जगह से समझ लो ये ट्रीटमेंट ही तो कर रहा है, एक ट्रांसपोर्ट की तरह ही तो वर्क कर रहा है। अब देखो मैनहोल्स होते हैं are located at every fifty metre to sixty metre in the severages. अब ये जितने भी सीवरेज होते हैं हमारे, उसमें मैनहोल्स होते हैं। ये मैनहोल्स क्या होते हैं? मैनहोल्स होते हैं जहाँ पे देखो आप अभी नालियों के आसपास आप सड़क पे देखोगे कुछ जगह पे ऐसे होल होल सा थोड़ा सा बना होता है, वो ढका सा होता है, जहाँ पे उसको हटा करके जो उसको क्लीन व्लीन करने आते हैं, पाइप को ठीक वीक करने आते हैं, वो वहाँ से इंसान उसको मतलब जा करके उसको ठीक कर सकता है। वो मैनहोल्स होते हैं। वो लगभग पचास से साठ मीटर के दूरी दूरी पे बना होता है जितने सीवरेज होते हैं हमारे। At the junction of two or more sewer at the point of where there is a change of direction. देखो डायरेक्शन जहाँ पे चेंज करना हो उसे सेट करना हुआ तो मैन होल्स के थ्रू ही लोग जा करके सेट करते हैं। अब आपको एक्टिविटी 18.3 में क्या करना है, आपको स्टडी करना है sewage route in your home, school या फिर किसी भी बिल्डिंग में आप जो है उसको सीवेज रूट को आप स्टडी करो थोड़ा सा, और आप एक डायग्राम को भी बनाओ सीवेज रूट का। Walk down the street of survey the campus to find the number of manholes, और आप देखो कितने मैनहोल्स बने हैं आपके आसपास। If possible observe the drains and record which living organism are found in it around it. अगर आपको दिख भी रहा है वो ड्रेन जहाँ से वो पानी जा रहा है, वेस्ट वाटर जा रहा है, तो आप ये भी ऑब्जर्व करो कि क्या उसमें आपको कोई ऑर्गेनिज्म दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। In case you do not have a sewerage system in your locality, find out how sewage is being disposed of. अगर आपके आसपास आपकी लोकेलिटी में अगर सीवरेज नहीं है तो आप देखो कि जो वेस्ट होता है, वाटर वेस्ट होता है, वो कहाँ पे डिस्पोज हो रहा है, कहाँ पे निकल रहा है, उसका ट्रीटमेंट कैसे हो रहा है। अब हम देखेंगे ट्रीटमेंट ऑफ पॉल्यूटेड वाटर। अब आपको इसमें क्या करना है, आपको ये एक्टिविटी थोड़ा सा बड़ा है, आपको perform the activity, it will help you understand the process that takes the, आपको एक एक्टिविटी करना है जिससे आप समझ जाओगे कि वेस्ट वाटर का ट्रीटमेंट कैसे होता है, ट्रीटमेंट प्लांट जो होते हैं वो वर्क कैसे करते हैं, आप ये समझ जाओगे। अब, अब 18.4 जो एक्टिविटी है इसको आपको परफॉर्म करना है। परफॉर्म करने के साथ साथ मैं भी आपको बता देती हूँ। देखो, कभी भी वाटर को जो हम ट्रीटमेंट करते हैं वो कभी भी एक प्रोसेस से नहीं होता है, वो बहुत सारे प्रोसेस होता है। जैसे पहले हम बार स्क्रीन लगाएंगे, मैं अभी शॉर्ट में आपको बता रही हूँ, डिटेल में करके अभी दिखा रही हूँ। पहले हम बार स्क्रीन लगाएंगे, फिर grit and sand removal tank से हम उसको पास करवाएंगे, फिर फर्स्ट सेडिमेंटेशन टैंक से ले जाएंगे जहाँ पे जो है स्लज सॉलिड वेस्ट निकलता है। एंड फर्स्ट वाला जो मैंने बताया, सेकंड फर्स्ट वाला जो मैंने बताया उसमें ग्रिट एंड सैंड नीचे बैठ जाते हैं, बार स्क्रीन में बड़ी बड़ी चीज़ें बाहर छन जाएंगी। उसके बाद एरिएशन टैंक में उसे डाला जाएगा, फिर सेकंड सेडिमेंटेशन टैंक में डाला जाएगा, फिर क्लीन होगा वाटर कहीं जा कर के। तो बहुत सारे प्रोसेस के थ्रू उसको पास कराना पड़ता है। तो पहले अभी क्या करोगे आप, एक्टिविटी 18.4 में divide yourself into group and to perform this activity, और अपने अपने ऑब्जर्वेशन को आपको क्या करना है, रिकॉर्ड करना है। पहले आपको क्या करना है, fill a large glass of jar, आपको एक जार लेना है, उसमें 3/4 आपको पानी भर लेना है और उसमें कुछ डर्टी ऑर्गेनिक मैटर आपको डाल देना है, जैसे ग्रास का पीस हो गया, ग्रास पीस हो गया, ऑरेंज पील हो गया, मतलब सारे आपको छिलके विलके डाल देना है और थोड़ा सा आपको डिटर्जेंट भी डाल देना है और कुछ ड्रॉप आप इंक विंक उसमें कलर वलर डाल दो, क्योंकि क्लीन वाटर में अगर आप ऐसे ही छिलके विलके डाल दिए तो, तो वो क्लीन ही लगेगा, है ना। आपने सॉलिड डाल दिया, सॉलिड निकाल दो तो क्लीन ही लगे, लगेगा लगभग। तो इस वजह से आपको क्या करना है, उसमें बहुत सारी चीज़ें इंक विंक मिला देना है ताकि थोड़ा कलर भी चेंज हो जाए। और उसको क्या करना है, आपको ढक देना है, कैप the jar, और उसको खूब अच्छे से मिला देना है, shake it well and let the mixture stand. आपको सन में छोड़ देना है लगभग 2 दिन के लिए। 2 दिन के लिए क्यों छोड़ोगे, क्योंकि आप जो उसमें डाले हो वो थोड़ा सा सड़वड़ जाएगा, तो उसकी, उसमें मतलब बदबू आने लगेगा, तो वो एकदम ही वेस्ट वाटर बन जाएगा। आफ्टर 2 डेज आपको क्या करना है, shake the mixture and pour a small sample आपको एक टेस्ट ट्यूब में आपको छोटा सा मतलब थोड़ा पानी सैंपल के लिए आपको ले लेना है उसमें से, और बिफोर ट्रीटमेंट आपको इसको सैंपल वन नाम दे देना है। हाउ डज इट स्मेल, और ये कैसे स्मेल कर रहा है। दो दिन आप छोड़े हो वो सड़ वड़ गया होगा तो स्मेल बुरा ही कर रहा होगा, यानी कि वेस्ट वाटर की तरह ही कर रहा होगा। अब नेक्स्ट पॉइंट आपको क्या करना है, use an aerator from an aquarium. Aquarium से आपको एरिएटर लेना है। अब आप सोचोगे एरिएटर क्या होता है। अब एरिएशन टैंक होता है। एरिएशन टैंक में क्या होता है, द मेनली वाटरी वेस्ट जो होता है, जिसको clarified water from the first sedimentation, अभी मैंने बताया ना आपको सेडिमेंटेशन के थ्रू आना पड़ेगा। तो ये जो एरिएशन टैंक होता है इसमें क्या होता है, इसमें जब पास किया जाता है एरियन एरिएशन टैंक के थ्रू, तो उसमें जो वाटरी वो होते हैं, क्या होते हैं, वेस्ट होते हैं, already contains aerobic bacteria, aerobic bacteria उसमें होते हैं। और इसको क्या करते हैं, compressed air in bubble through the watery waste. उसके बाद क्या करते हैं, ये provide oxygen to activate aerobic bacteria को एक्टिवेट कर देते हैं। अभी ये प्रोसेस आप डिटेल में देखोगे कि कैसे जो है किस किस प्रोसेस के थ्रू पानी क्लीन हो रहा है। अभी आपको क्या करना है, एरिएशन ले लेना है, आपको एरिएटर ले लेना है एक्वेरियम से, to bubble air through the sample. Glass में जो जार आप लिए हो वहाँ पे इसको परफॉर्म करवाना है। Allow several hours for aeration, aeration के लिए आपको छोड़ देना है कुछ घंटे। Leave the aerator attached overnight, लगभग एक रात के लिए आप छोड़ दो। Leave the aerator attached overnight. If you do not have aerator, आप क्या कर सकते हो, मैकेनिकल स्टिरर भी आप ले सकते हो या फिर मिक्सचर मिक्सर ले सकते हो आप। Use may have a stir it several time. The next day आपको क्या करना है, एरिएशन इज कंप्लीट, एरिएशन हो जाएगा। अभी मैं एरिएशन प्रोसेस ना आपको नेक्स्ट जो एक्टिविटी करोगे आप इसके डिटेल में है, इसी वजह से मैं यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रही हूँ, अभी आगे आपको समझ में आएगा। अब उसके बाद क्या करना है, pour another sample into the second test tube और उसको लेबल सैम्पल टू नाम दे दो। अब आपको क्या करना है, fold a piece of filter paper. अब आपको एक फिल्टर पेपर लेना है, आपको कोन की तरह उसको बना लेना है। Wet the paper with the tap water and then insert the cone uh, in a funnel mount and uh, on a support. मतलब आपको इसे कप की तरह, मतलब कोन की तरह आपको बना लेना है और उसको फनल में ऐसे लगा देना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, वैसे तो मैं आपको शॉर्ट में ये एक्टिविटी बताना चाह रही हूँ कि आपको किस किस प्रोसेस के थ्रू आपको इसको क्लीन करना है।
जैसा कि मैंने बताया था आपको कि पहले आपको बार बार स्क्रीन के थ्रू, इसमें तो ये दिखाया नहीं बार स्क्रीन के थ्रू आपको, आ, उसके बाद grit and sand removal tank क्या होंगे, उसमें जो ये ग्रिट होंगे और सैंड वैंड होंगे ये नीचे आकर के बैठ जाएंगे। और थर्ड में जब आप फर्स्ट सेडिमेंटेशन टैंक के थ्रू ले जाओगे तो स्लज सॉलिड जो होगा वो नीचे बैठ जाएगा और स्लज जो है नीचे से वो पास भी हो जाएगा। फिर आप एरिएशन टैंक कराओगे, यानी कि कंप्रेस्ड एयर को जब पास करवाओगे, इसको भी हम और नीचे डिटेल में देखेंगे। उसके बाद आपको सेकंड सेडिमेंटेशन टैंक में जाओगे तो जो एक्टिवेटेड स्लज हैं वो नीचे बैठ जाएंगे और क्लीन वाटर को आप किसी और में पलट लोगे। तो इस एक्टिविटी के थ्रू आपको क्या पता चला, ये देखो यहाँ पे ऐसे कोन बना करके कर रहे हैं, वो छन जा रहा है जो वैसे थोड़ा सॉलिड में है ना। Pour another sample filtered into a fourth test tube, आपको फोर्थ टेस्ट ट्यूब में आ गया, add a small piece of chlorine tablet, mix well until the water is clean clear. और अगर आपको क्या करना है, आपको कुछ क्लोरीन टैबलेट भी डाल लेना है, और लेकिन आपको क्या करना है, टेस्ट नहीं करना है। Observe carefully the samples in all the test tubes, लेकिन आपको टेस्ट नहीं करना है। Do not taste, just answer the following questions. अब आपको क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं कि आप लोगों ने क्या ऑब्जर्व किया। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जहाँ पे भी जो है ये बहुत ज़्यादा मतलब वेस्ट वाटर होते हैं, वहाँ पे आपको यूकेलिप्ट यूकेलिप्टस ट्री लगा देना चाहिए। अभी आगे हम इसके बारे में भी बात करेंगे कि कैसे वो सरप्लस वाटर को जो है वेस्ट वाटर से ऑब्जर्व कर लेता है और एटमॉस्फेयर में ना रिलीज़ करता है water vapour, pure water vapour को रिलीज़ करता है। तो यूकेलिप्टस ज़्यादा से ज़्यादा लगाना चाहिए। अभी आपने क्लोरीन और क्लोरीन टैबलेट भी मिक्स कर लेना है। अब आपने क्या क्या ऑब्जर्व किया ये हम देखते हैं। Now answer the following questions. What changes did you observe in the appearance of the liquid after aeration? Aeration के बाद लिक्विड कैसा दिख रहा था इसको आपको बताना है। Did aeration change the odor? क्या एरिएशन जो है, एरिएशन प्रोसेस जो आपने करवाया, क्या उससे ओडर में कुछ, महक में कुछ, उसके बदबू में कुछ फ़र्क पड़ा कि नहीं पड़ा? और what was removed by the sand filter, sand filter के थ्रू क्या हुआ उसके बाद? और जो ये क्लोरीन था, रिमूव the colour, chlorine का कलर जो बहुत सारे कलर मिक्स हमने इंक मिक्स मिक्स कर दिया था, क्लोरीन मिलाने से वो हटा कि नहीं? Did chlorine have an odour, was it worse than that of the waste water? क्या जो ये क्लोरीन था इसके पास कोई अपना महक था या फिर ये वेस्ट वाटर को और बुरा बना दिया? अब हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे कि वेस्ट वाटर का ट्रीटमेंट कैसे होता है। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट यानी WWTP, इसका कैसे होता है, तो हम इसको डिटेल में देखेंगे। पहले treatment of waste water involves physical, chemical and biological process. अब फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल प्रोसेस का क्या मतलब है कि एक प्रोसेस के थ्रू नहीं होता है, फिजिकली होता है। लाइक जैसे देखो सॉलिड वेस्ट जो हो गया, अगर हम किसी चीज़ से उसको छान लें, लाइक जैसे हम देखो चाय बनाते हैं तो उसमें से चाय की पत्ती अलग हो जाती है, उस तरह से केमिकली यानी कि उसमें कुछ क्लोरीन व्लोरीन जैसे अभी हमने बात करा उसमें कुछ मिला करके, बायोलॉजिकल प्रोसेस यानी कि कुछ गुड बैक्टीरिया भी होते हैं जो पानी को क्लीन करते हैं, तो उनके थ्रू भी, तो बायोलॉजिकल प्रोसेस भी होता है which remove physical, chemical and biological matter that contaminates the waste water. अब इसके बारे में हम देखते हैं। पहले हमें फर्स्ट स्टेप क्या करवाना होता है, waste water is passed through bar screen. अभी मैंने बात करी थी कि बार स्क्रीन के थ्रू वेस्ट वाटर को पहले पास करवाया जाता है। ये देखो ऐसे लगा हुआ है जिसमें जो है पानी ये बह रहा है, आप इमेज में देख रहे होगे। Large objects like rags, sticks और कैंस, प्लास्टिक पैकेट्स, नैपकिन्स, ये सब क्या होते हैं उसी में फंस जाते हैं। पानी पानी छन के इधर आ जाता है, तो जो सॉलिड वेस्ट होते हैं ऐसे बड़े बड़े वो उधर ही फंस जाते हैं। सेकंड में हमें क्या करना है, water then goes to a grit and sand removal tank. The speed of uh, incoming fresh water, uh, waste water is decreased to allow sand, grit and pebbles to settle down. And second में क्या कर देंगे, मतलब सेकंड में क्या करना है कि ग्रिट और सैंड रिमूवल टैंक से क्या करना है कि पानी की स्पीड जो है वो स्लो कर दे देगा ये, और जिसमें क्या होगा जो पेबल्स होंगे, ग्रिट्स होंगे, यानी कि कंकड़ वंकड़ होंगे, वो नीचे सेटल डाउन हो जाएंगे। इसमें देखो पानी के बहाव को स्लो कर दिया गया है। थर्ड में क्या किया गया है, the water is then allowed to settle a large tank. अब उसके बाद लार्ज टैंक में पानी को रखा जाएगा, which is slope towards the middle. Solid like faces settle at the bottom and removed with the removed with the scraper. This is the sludge. ये स्लज है। अ स्किमर, जो स्किमर रिमूवर होंगे, floatable solid like a oil and grease. अब जो स्किमर एक, एक होगा process skimmer removes. Skimmer removes में क्या होगा, जो ऑयल होगा, ग्रीस होगा, ऐसी चीज़ें वो ऊपर जो है तैरने लगेंगी। What is water so cleared is called, उसको फिर क्या कहेंगे हम, क्लैरिफाइड वाटर कहेंगे कि वो क्लियर हो गया है, प्योर हो गया। अभी तो प्योर नहीं कहेंगे उसको, क्लियर ही कहेंगे। The sludge is transfer to a separate tank, और जो स्लज है वो एक दूसरे टैंक में चला जाएगा और it is decompose by the aerobic anaerobic bacteria, और ये डीकम्पोज हो जाएगा by by the process of anaerobic bacteria. अब एनारोबिक बैक्टीरिया क्या करेंगे, जितने भी ये स्लज हैं उसमें जो है ह्यूमन वेस्ट या फिर जो भी चीज़ें हैं उसको जल्दी से ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, कंज्यूम कर लेते हैं। और फिर the biogas produced in the process can be used as a fuel और can be used to produce electricity. अब ये डायरेक्ट जो है बायोगैस में चले जाएंगे जो स्लज हैं, और जिससे इलेक्ट्रिसिटी और एनर्जी प्रोड्यूस होगा। एंड नेक्स्ट में क्या करना है, air is pumped into the clarified water. अब जो क्लैरिफाइड वाटर था उसमें एयर पंप करेगा to help anaerobic bacteria to grow. Bacteria consume human waste, food waste, soaps and Other unwanted matter still remaining is clari, जो भी अभी क्लैरिफाइड वाटर में बचे हैं, ये जब एयर पंप करवाया जाएगा तो जो एनारोबिक एरोबिक बैक्टीरिया हैं, एरोबिक बैक्टीरिया हैं वो क्या करेंगे, कंज्यूम कर लेंगे जो भी जितने भी वेस्ट हैं, अनवांटेड मैटर जितने भी अभी बच गए हैं क्लैरिफाइड वाटर में, उसे क्या करेंगे, कंज्यूम कर लेंगे। फिर देन नेक्स्ट क्या होगा कि नेक्स्ट प्रोसेस होगा, after several hours the suspended microbes settle at the bottom of the tank and और एक्टिवेटेड जो स्लज होगा uh, वो नीचे बैठ जाएगा और फिर वाटर को क्या कर दिया जाएगा, रिमूव कर दिया जाएगा ऊपर के पार्ट को। अब जैसे एक ग्लास में आप पानी लो और उसमें थोड़े से आप बाल वो लो ये वो डाल दो और थोड़ी देर उसको रख दो, तो देखो गंदगी जो होगी, वेस्ट जो होगा वो नीचे बैठ जाएगा, तो ऊपर क्लीन वाटर आ जाएगा, तो उसको हम दूसरे में रिमूव कर लेंगे ऊपर के पानी को। The activated sludge is about 97% water. जो एक्टिवेटेड स्लज है उसमें लगभग 97% वाटर है। The water is removed by sand drying beds और मशीन्स। ड्राइड स्लज को, जो ड्राइड स्लज होता है उसको मैन्योर की तरह यूज़ कर लिया जाता है, जो कि मतलब मिट्टी को फिर से returning organic matter and nutrients to the soil, और जो कि सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ाता है और उसमें न्यूट्रिशन को भी बढ़ाता है। The treated water has a very low level of organic material and suspended matter. It is discharged into a sea. अब जो है ये जो ट्रीटेड वाटर है, अब इसके पास बहुत लो लेवल, मतलब बहुत थोड़े में, बहुत अभी भी बहुत ज़्यादा प्योर नहीं हुआ रहता है ये, लेकिन अब इसको क्या कर दिया जाता है, अब इसको डिस्चार्ज कर दिया जाता है सी में या फिर रिवर में या फिर ग्राउंड वाटर में। अब नेचर जो होता है, नेचर हमारा कितना काम करता है, तो नेचर भी इसको क्या करता रहता है, क्लीन करता रहता है। Nature cleans it up further. अब आगे इसको इतना क्लीनिंग प्रोसेस के बाद इसको नेचर क्लीन करता है। Sometimes it may be necessary to disinfect water with chemicals like chlorine and ozone before releasing it into the distribution system. और कई बार हमें क्या करना होता है कि ये ज़रूरी होता है कि हमें कुछ केमिकल्स मिलाने पड़ते हैं पानी को और प्योर बनाने के लिए, जैसे क्लोरीन हो गया, ओजोन हो गया, इसको डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में छोड़ने से, रिलीज़ करने से पहले तो हमें क्या करना पड़ता है, क्लोरीन जैसे देखो कुआं उआं होता है तो पहले के टाइम में सब क्लोरीन कुएँ में डाल दिया जाता था ताकि वो क्लीन हो जाए पानी, तालाब में डाल दिया जाता है। तो इतनी सारी चीज़ें हमने देखा। अब नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट पार्ट में हम देख लेंगे बिकम एन एक्टिव सिटीजन, इसके बारे में हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कैसे कैसे प्रोसेस के थ्रू जो है पानी, वाटर को हम क्लीन करते हैं।
कैसे कैसे प्रोसेस के थ्रू वाटर को हम क्लीन करते हैं ये आप लोगों ने मतलब इसमें देख लिया होगा कि पहले हम बार ग्राफ के थ्रू जो है, पहले हम बार स्क्रीन के थ्रू पानी को पास करवाते हैं, फिर बड़े बड़े जो हैं जो सॉलिड वेस्ट होते हैं वो रुक जाते हैं, यानी कि छानने पे। फिर उसके बाद कैसे grit and sand removal tank में वो नीचे बैठ जाते हैं ग्रिट एंड सैंड। उसके बाद फर्स्ट सेडिमेंटेशन टैंक में सॉलिड मतलब जो स्लज होते हैं और सॉलिड वेस्ट वो नीचे बैठ जाते हैं। फिर एरिएशन टैंक भी हम देखें कि कैसे कंप्रेस्ड एयर को वो होता है और उसके थ्रू एरोबिक बैक्टीरिया कैसे जो है कंज्यूम कर लेते हैं। उसके बाद हमने सेकंड सेडिमेंटेशन टैंक में देखा कि कैसे एक्टिवेटेड स्लज नीचे बैठ जाते हैं और हम क्लीन वाटर को रिवर में और या फिर सी में डिस्चार्ज हो जाता है वो। और फिर उसके बाद नेचर भी थोड़ा बहुत इसे क्लीन करता है, थोड़ा बहुत क्या बहुत क्लीन करता है। और हम देखते हैं कि कैसे उसे डिसइनफेक्ट करने के लिए हमें कुछ केमिकल भी यूज़ करना चाहिए। तो I hope बहुत कुछ आप लोगों ने सीखा होगा गाइस। अब नेक्स्ट पार्ट में इसके आगे करेंगे। Thank you.